Welcome direction study point. दोस्तों इस वीडियो में हम Bihar SSC inter level mains exam के लिए दोस्तों polity की सीरीज चला रहे हैं। दोस्तों कल हमने आपको इसका पहला वीडियो दिया था जिसमें 20 प्रश्न थे। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न थे। इस वीडियो में हम अन्य 20 प्रश्न और देखने वाले हैं जो कि हमारा polity का नेक्स्ट पार्ट होगा। दोस्तों इस प्रकार से हम आपको हर subject history, geography, polity, economics और दोस्तों साइंस के practice set आपको देते रहेंगे। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में कौन सा विषय सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में है? तो जैसा सब आप सभी को पता होगा, देखिए सातवीं जो हमारी अनुसूची है इसमें तीन सूचियों का वर्णन किया गया है। संघ सूची, दूसरा होता है राज्य सूची और तीसरी होती है हमारी समवर्ती सूची। संघ सूची में केंद्र सरकार के विषय होते हैं, राज्य में राज्य सरकार कानून बनाने का अधिकार होता है और समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों के पास होता है। तो वही बताना है कि समवर्ती सूची में कौन सा विषय शामिल है। तो देखिए इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर हो जाएगा, हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आइए देखते हैं। तो देखिए समवर्ती सूची में हमारा जो है वो वन शामिल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो वन है इस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों के पास होता है, इसलिए यह समवर्ती सूची में है। इसके अलावा देखिए अगर हम सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता की बात करें तो देखिए सार्वजनिक स्वास्थ्य व सुरक्षा और स्टॉक एक्सचेंज जो हमारा कृषि, ये सभी संघ सूची के विषय हो जाएंगे और जो हमारा वन है यह समवर्ती सूची का विषय है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न क्या है, उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है? यानी कि जब उपराष्ट्रपति को हटाना हो तो प्रस्ताव कौन से सदन में पेश किया जाएगा? केवल लोकसभा में, केवल राज्यसभा में, लोकसभा और राज्यसभा दोनों में, या लोकसभा राज्यसभा के संयुक्त सत्र में? तो देखिए आपको याद कैसे रहेगा, हमेशा याद रहेगा। देखिए उपराष्ट्रपति किस सदन का पदेन सभापति होता है? उपराष्ट्रपति जो होता है वो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। इसलिए अगर राज्य राष्ट्र उपराष्ट्रपति को पद से हटाना है तो सिर्फ राज्यसभा में प्रस्ताव पेश किया जाएगा। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? केवल राज्यसभा। आप सभी को पता होगा उपराष्ट्रपति जो हमारे राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। अगर हम बात करें कि उपराष्ट्रपति का जो का होता है पद कौन से आर्टिकल के अंतर्गत रखा गया है, तो देखिए उपराष्ट्रपति तिरसठ के अंतर्गत आते हैं। उपराष्ट्रपति का पद आर्टिकल तिरसठ के अंतर्गत आता है। देखिए आपको याद कैसे रहेगा, आप अगर राष्ट्रपति का आपको अगर याद है, देखिए राष्ट्रपति का होता है बावन, राष्ट्रपति किस आर्टिकल में आता है बावन, और उपराष्ट्रपति तिरसठ। आपको दोनों याद रखना है, याद रहेगा बावन और तिरसठ, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? यानी कि बॉर्डर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो देखिए सीमा से संबंधित जो भी कार्य होते हैं यह गृह मंत्रालय के अधीन होते हैं।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? सीमा प्रबंधन विभाग जो है गृह मंत्रालय के अधीन आता है, अंतर्गत आता है। किसी राज्य की सीमा में बदलाव करना है तो यह किससे होता है? संसद के सत्र में कानून बनाकर पेश किया जाता है, जो कि गृह मंत्री द्वारा ही यह किया जाता है। तो देखिए वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री कौन है? तो वर्तमान में हमारे देश के जो गृह मंत्री है वो है अमित शाह। और हमारे देश के पहले गृह मंत्री कौन थे? भारत के पहले गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो देखिए आपको दोनों याद रखना है, कई बार पूछा गया है। वल्लभ भाई पटेल पहले गृह मंत्री और पहले उप पहले उप प्रधानमंत्री भी थे। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा कौन सी है? तो देखिए क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा सीट बतानी कौन सी है? अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, बाड़मेर या फिर कच्छ। तो देखिए क्षेत्रफल के हिसाब से जो सबसे बड़ा हमारा लोकसभा है वो हमारा लद्दाख हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी लद्दाख क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा हमारा लोकसभा सीट है। दूसरे नंबर पर कौन आता है? दूसरे नंबर पर हमारा आता है, आता है बाड़मेर सबसे बड़ा में। तीसरे नंबर पर हमारा कौन आता है? कच्छ। और चौथे नंबर पर आता है अरुणाचल प्रदेश। तो देखिए ये चारों आपको याद रखना है। देखिए अरुणाचल प्रदेश नहीं, अरुणाचल प्रदेश का जो पश्चिमी सीट है ये जो है चौथे नंबर पर आता है सबसे बड़े के मामले में, तो याद रखना है। देखिए आपके लिए क्वेश्चन भी हो जाएगा कि वर्तमान में लद्दाख कहाँ पर है। देखिए लद्दाख हमारा जो है क्या है, देखिए लद्दाख जो हमारा अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। क्या बन गया है? लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो आपको बताना है लद्दाख के अंदर जो हमारा लेह देखिए सबसे बड़ा जिला भी बन गया है। जो लेह है सबसे बड़ा हमारे देश का जिला है। तो अब लद्दाख के अलावा देखिए आप लद्दाख आंसर नहीं देंगे, इस प्रश्न का हमारा उत्तर होगा लेह, क्योंकि लद्दाख तो अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, लेकिन जो उसमें लेह सीट रहेगी यह भारत की वर्तमान में सबसे बड़ी लोकसभा सीट हो जाएगी। तो आपको आंसर लेह देना होगा। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? लद्दाख के अंदर जो लेह है वो सही हो जाएगा, क्योंकि पहले लद्दाख हमारा केंद्र शासित प्रदेश नहीं था, यह जम्मू कश्मीर के अंदर आता था, अब ये अलग केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। तो ऑप्शन नंबर हमारा लेह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किन राज्यों में विधान परिषद है? तो देखिए बताने कि विधान परिषद किसमें है। तो वर्तमान में अगर हम बात करें तो कुल छः राज्य ऐसे हैं जहां पर विधान परिषद है। देखिए विधान परिषद उसी राज्य में होगा जहां पर विधानमंडल होगा। कहाँ पर होगा? जहां पर विधानमंडल होगा। विधानमंडल के अंदर क्या आता है? विधानमंडल के अंदर विधान सभा आता है और विधान परिषद आता है। तो विधान परिषद वहीं पर होगा जहाँ पर विधानमंडल होगा। तो वर्तमान भारत में छः राज्य ऐसे हैं जहाँ पर विधानमंडल है। कौन कौन से? देखिए आप देख लें पहले तो आपको याद रहेगा। कैसे याद रहेगा? देखिए उत्तर प्रदेश और बिहार तो आपको याद रहेगा, जनसंख्या के मामले में बड़े हैं तो यहाँ पर है उत्तर प्रदेश और बिहार। और दक्षिण के चार राज्य जैसे कि हमारा एक हो गया कर्नाटक, जिस जहाँ पर विधानमंडल है। कर्नाटक के ऊपर क्या है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के ऊपर क्या है? तेलंगाना। और तेलंगाना के बगल में क्या है? हमारा महाराष्ट्र।
तो इस प्रकार से हमारे कितने राज्य हो गए? छः। देखिए, उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र, इन छह राज्यों में जो है विधान परिषद यानी कि विधानसभा, विधान परिषद दोनों हैं। तो ऑप्शन अगर हम देखें तो देखिए उत्तर प्रदेश में विधान परिषद है, बिहार में विधान परिषद है, तो हमारा ऑप्शन नंबर वन और टू करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन और टू। देखिए पहले जम्मू कश्मीर में भी था, लेकिन जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो ये हमारा अब विधान परिषद नहीं रहेगा, यहाँ पर सिर्फ विधानसभा रहेगी, जो कि यहाँ पर सिर्फ मुख्यमंत्री का चुनाव होगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर वन और टू करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए सत्ताईसवां प्रश्न हमारा क्या है, अंडमान निकोबार आदिवासी जनजातियों का संरक्षण संशोधन अधिनियम 2012 संविधान के अनुच्छेद 240 के तहत जारी किया गया है, जो राष्ट्रपति को केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में आदिवासी जनजातियों की सुरक्षा के लिए ऐसे उपाय करने की शक्ति प्रदान करता है। तो देखिए यह विनियमन निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी रक्षा करेगा? तो जो ये संशोधन किया गया 2012 के अंतर्गत, तो यह कौन से जनजाति की सुरक्षा प्रदान करेगा? तो देखिए पहला ऑप्शन क्या है, ओंगेस, सोम्पेस, सेल्टिस या फिर जरवास। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जरवास। जरवास एक ऐसी जन, जन, जनजाति है जो कि अंडमान निकोबार में निवास करती है और इनके संरक्षण के लिए ही 2012 में एक संशोधन किया गया था। तो जनजाति का नाम जरवास है। हमारा answer option number D correct हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन करता है? तो आपको बताना है कि राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन कौन करता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय गृह मंत्री। तो केंद्रीय गृह मंत्री जो होते हैं वह राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन करते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, उनतीसवां प्रश्न, इनमें से कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा विशेष रूप से लगाए गए करों में से एक है और भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची की संघ सूची में उल्लेख किया गया है? तो देखिए किसका उल्लेख संघ सूची में किया गया है? सातवीं अनुसूची में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए निर्यात कर भी इसमें आ जाएगा, समाचार पत्रों पर विज्ञापन टैक्स भी आ जाएगा, जो कि सातवीं अनुसूची के संघ सूची में रखा गया है, जो कि यह इस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र का होगा क्योंकि यह संघ सूची में है। तो इस प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर सही क्या हो जाएगा? देखिए वन और टू, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी वन और टू जो है इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर इसके अलावा हम बात करें कृषि आय पर टैक्स, बिजली खपत या बिक्री बिक्री पर टैक्स, तो इस पर जो टैक्स लगाने का अधिकार होता है वो राज्य का होता है। तो यह राज्य सूची में शामिल है, ऑप्शन तीन चार। तो इससे आपको दोनों जानकारी मिल जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या है, देखिए हमने काफ़ी अच्छे से प्रश्न लिए आपके लिए। तीसवां प्रश्न हमारा है, केंद्रीय बजट में शामिल गैर वोट योग्य शुल्क या चार्ज किए गए व्यय में शामिल है। तो देखिए केंद्रीय बजट में शामिल जो गैर वोट योग्य शुल्क होता है यह चार्ज किए गए व्यय में शामिल निम्नलिखित में से कौन कौन सा है? तो देखिए पहला क्या है, संसद के घरों की के प्रेसिडिंग अधिकारियों के वेतन और भत्ते, बिल्कुल ये शामिल है केंद्रीय बजट में। सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की वेतन और भत्ते, तो देखिए ये भी हमारा केंद्रीय बजट में शामिल गैर वोट योग्य शुल्क में आता है। तीसरा क्या है, सीएजी की सैलरी और भत्ते, बिल्कुल सही है। और पांचवा क्या है, सुप्रीम कोर्ट के सेवा सेवानिवृत्त न्यायालयों का पेंशन, ये भी इसमें आ जाएगा, बिल्कुल सही है। और उच्च न्यायालयों के सेवानिवृत्त न्यायालयों का पेंशन। तो देखिए जो हमारा केंद्रीय बजट होता है, केंद्रीय बजट के गैर गैर योग्य जो गैर वोट योग्य शुल्क होते हैं उसमें हमारे सभी आ जाएंगे। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, जो ये सभी हैं वो हमारे आ जाएंगे केंद्रीय बजट के गैर वोट योग्य शुल्क यानी कि चार्ज किए गए व्यय में सभी शामिल हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा सभी जो है करेक्ट हो जाएंगे इस प्रश्न के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक हमारे लिए ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए लगातार प्रयास करते जा रहे हैं, लगातार मेहनत आपके लिए हो रही है। अगला हमारा प्रश्न है इकतीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान द्वारा दिए गए निम्नलिखित मौलिक अधिकारों के कारण गैर अनुदान अल्पसंख्यक संस्थानों को आरटीआई अधिनियम से बाहर रखा गया है। यानी कि आरटीआई क्या होता है, राइट टू इन्फॉर्मेशन यानी कि सूचना का अधिकार। और निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत जो गैर अनुदान अल्पसंख्यक संस्थानों हैं संस्थान हैं इन्हें आरटीआई से बाहर रखा गया है, किस अनुच्छेद के तहत? तो देखिए आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तीस ए। जो हमारा तीस वन है इसके तहत गैर अनुदान अल्पसंख्यक संस्थानों को जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन यानी कि सूचना के अधिकार से बाहर रखा गया है। बात करें कि हमारा तीस एक किससे संबंधित है, तो हमारा जो अनुच्छेद तीस एक है इसमें अल्पसंख्यकों को अपने शिक्षण संस्थान खोलने का अधिकार है और यह आरटीआई से बाहर होगा, सबसे बड़ी बात यह है। तो ये हमारा अनुच्छेद तीस वन के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हम आपके लिए जो हमारा सभी मूल अधिकार, देखिए मूल अधिकार जो हमारे हैं, मूल अधिकार कहाँ से कहाँ तक हैं, मूल अधिकार अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक हैं। तो दोस्तों आपको मूल अधिकार के लिए हम सोच रहे हैं अलग से वीडियो दिया जाए जिसमें अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक आपको पूरा डिस्कस करा, करा दिया जाए। तो इसके लिए आपको अलग से वीडियो जल्द ही मिलने वाली है। अगला प्रश्न देखते हैं, बत्तीसवां प्रश्न। देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद बीस एक महत्वपूर्ण मौलिक अधिकार है क्योंकि यह अपराधों के लिए दृढ़ विश्वास के संबंध में सुरक्षा प्रदान करता है। अनुच्छेद बीस के तहत अपराध के आरोपी व्यक्तियों को कौन सी सुरक्षा प्रदान नहीं की गई है? तो देखिए जो हमारे ऑप्शन है बताना कि अनुच्छेद बीस के तहत अपराधियों को कौन सी सुरक्षा प्रदान नहीं की गई है। तो आइए पढ़ते हैं। देखिए पहला हमारा ऑप्शन क्या है, एक्स पोस्ट फैक्टो। देखिए ये ये नहीं हो जाएगा हमारा आंसर, दोहरा खतरा भी नहीं है, आत्मदोष निषेध भी नहीं है। देखिए अनुच्छेद बीस के तहत ये तीनों सुरक्षा जो प्रदान की गई है, लेकिन जो हमारा चौथा सुरक्षा है यानी कि डी प्रदान नहीं किया गया। डी में क्या है, चौबीस घंटे के भीतर एक मजिस्ट्रेट के सामने पेश किए जाने का जो अधिकार है यह अनुच्छेद बीस के तहत किसी अपराधी को प्रदान नहीं किया जाता है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। सही क्या है, देखिए जो ये अधिकार है यह अनुच्छेद बाईस के तहत दिया जाता है। अनुच्छेद बाईस के तहत है कि चौबीस घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किए जाने का जो अधिकार है वो अनुच्छेद बाईस में वर्णन किया गया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो डी है करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न हमारा तैंतीसवां प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन के चुनावों से कौन सा चुनाव संबंधित नहीं है? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा चुनाव चुनाव आयोग नहीं करवाता है? राष्ट्रपति का करवाता है, उपराष्ट्रपति का करवाता है। तीसरा ऑप्शन क्या है? राज्य की पंचायतें और नगर पालिकाएं का चुनाव जो है निर्वाचन आयोग नहीं करवाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए हमारा इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यह नहीं करवाता है। देखिए जो हमारा चुनाव आयोग है वह लोकसभा के आम चुनाव करवाता है, विधायिका के चुनाव करवाता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव करवाता है। अगर हम बात करें कि हमारा निर्वाचन आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है तो देखिए कई बार परीक्षा में पूछा गया है। तो अनुच्छेद 324, देखिए 324 आपको याद रख लेना है। 324 में जो है 324 में निर्वाचन आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन रखा गया है। वर्तमान में हमारे देश के चीफ इलेक्शन कमीशन कौन है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर, तो आप कमेंट करके हमें बताएंगे कि वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हमारे देश के कौन है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौंतीसवां प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति के अध्यादेश से। अनुच्छेद 123 में राष्ट्रपति के अध्यादेश की जो शक्ति है वह वर्णन किया गया है, तो ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है करेक्ट हो जाएगा। चुनाव आयोग हमारा किसमें, अभी हमने बताया 324 में जो है चुनाव आयोग का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या है, राष्ट्रपति पूरे देश में या इसके किसी भी हिस्से में अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल किस स्थिति में घोषित कर सकते हैं? तो देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया जा सकता है। इसके लिए क्या स्थिति होनी चाहिए? बाह्य आक्रमण या फिर सशस्त्र विद्रोह। देखिए हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, वन और टू। राष्ट्रपति बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल लागू कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके अलावा अगर हम तीन सौ छप्पन की बात करें तो इसके तहत राष्ट्र राज्यपाल राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। और अनुच्छेद जो हमारा तीन सौ साठ होता है इसमें वित्तीय आपातकाल होता है, जो कि आज तक हमारे देश में कभी भी नहीं लगाया गया है। तो तीनों ऑप्शन आपको याद रखना है। तीनों तीन सौ बावन में हमारा क्या होता है? राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन में स्टेट इमरजेंसी यानी कि राष्ट्रपति शासन, और तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल होता है। तो तीनों याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, सबसे बड़ा न्यायिक क्षेत्र किस उच्च न्यायालय का है? किस उच्च न्यायालय का न्यायिक क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो देखिए सबसे जो बड़ा न्यायिक क्षेत्र है वो है गुवाहाटी उच्च न्यायालय का। गुवाहाटी उच्च न्यायालय यह गुवाहाटी में स्थित है। देखिए इसके अंतर्गत कौन-कौन से राज्य आते हैं? गुवाहाटी के न्यायिक क्षेत्र के अंतर्गत देखिए असम हमारा आता है, आपको नाम याद रखना है। इसके अंतर्गत हमारा असम हो जाएगा। इसके अंतर्गत नागालैंड आता है, जो हमारा गुवाहाटी उच्च न्यायालय है, नागालैंड हो जाएगा। इसके अलावा मिजोरम इसके अंतर्गत आता है, मिजोरम, और इसके अंतर्गत क्या आता है? अरुणाचल प्रदेश भी इसी के अंतर्गत आता है। यानी कि जो चार राज्य हैं वह गुहा गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। बात करें गुवाहाटी उच्च न्यायालय के खंडपीठ कहाँ कहाँ पर है, तो देखिए इसके जो खंडपीठ हैं वो कोहिमा में है, एक खंडपीठ कोहिमा में है, दूसरा आइजोल में है, दूसरा आइजोल में है और तीसरा अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर में है। ये तीन जो हैं इसके खंडपीठ हैं। तो देखिए बात करें कि वर्तमान में यहाँ के मुख्य न्यायाधीश कौन है गुवाहाटी उच्च न्यायालय के, तो अजय लांबा जो हैं, अजय लांबा वर्तमान में गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। तो इस प्रश्न से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन बलों के लिए, किन बिलों के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक करके गतिरोध को हल करने के लिए कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है? तो ऐसा कौन सा विधेयक है जिसके लिए संयुक्त बैठक नहीं बुलाया जा सकता है संसद का? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों सही, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, दो और तीन। देखिए धन विधेयक केवल लोकसभा में पेश किया जाता है और संविधान संशोधन विधेयक, देखिए इन दोनों विधेयक के लिए संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाकर कोई बैठक नहीं की जा सकती है। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, दो और तीन करेक्ट हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री कार्यालय के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए प्रधानमंत्री कार्यालय के बारे में कौन सा कथन असत्य है? यह एक संवैधानिक संस्था नहीं है। देखिए क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट, कौन सा कथन कथन असत्य है? देखिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, यह संवैधानिक संस्था संस्था है नहीं है। तो देखिए पीएमओ जो है संवैधानिक संस्था नहीं है। संवैधानिक चीज़ कोई तब होता है जब उसका वर्णन संविधान में किया गया हो, पीएमओ का उल्लेख संविधान में नहीं। इसके अलावा बाकी तीनों सही है। यह प्रधानमंत्री के लिए कर्मचारी एजेंसी है, इसे एक विभाग की स्थिति दी गई है, इसके अंतर्गत कोई संलग्न और अधीनस्थ कार्यालय नहीं है। तो देखिए हमारा ऑप्शन नंबर जो ए है वो गलत हो जाएगा, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, उनतालीसवां प्रश्न हमारा है, संविधान की कई प्रमुख विशेषताएं जैसे कि संघीय संरचना, प्रांतीय स्वायत्तता, एक द्विवार्षिक केंद्रीय विधायिका और शक्तियों को अलग करने का सिद्धांत कहाँ से लिए गए हैं? ये सभी सिद्धांत कहाँ से लिए गए हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 से। देखिए संघीय संरचना, प्रांतीय स्वायत्तता, एक द्विवार्षिक केंद्रीय विधायिका और शक्तियों को अलग करने का जो सिद्धांत है वह भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है और हमारा अंतिम प्रश्न आज का है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? तो देखिए कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, फारसी। देखिए संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्तमान में बाईस भाषाएं शामिल हैं जिनमें फारसी शामिल नहीं है, तो ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, वीडियो कैसा लगा मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों हमने आपके लिए जो मुगल साम्राज्य है, मुगल साम्राज्य के फिफ्टी वन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन तैयार किया है। तो दोस्तों अगर आप कहते हैं तो इसको एक बार में इक्यावन प्रश्न आपको दिया जाए, या तो आप चाहें तो पच्चीस पच्चीस करके आपको दो बार में मुगल साम्राज्य के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी प्रश्न करवाए जाएँ। सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वीडियो आपको जल्द ही मिलने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मैं ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।